Hello traders, welcome to Trendline Stocks once again today. देखिए, इस वीडियो में BAJAJ FINANCE के ऊपर हम लोग बात करने जा रहे हैं। आज यहाँ पर बहुत भारी गिरावट दिखाई दी है BAJAJ FINANCE के ऊपर। और देखिए, अभी कुछ दिन से एक मिला जुला सा असर था। एक दिन यहाँ पर बियरिश कैंडल फॉर्मेशन हो रही थी, एक दिन बुलिश कैंडल की फॉर्मेशन हो रही थी और धीरे धीरे स्टॉक अपने अभी रिसेंट लो से रिकवर करने की कोशिश कर रहा था। लेकिन देखिए, एक कुछ रिपोर्ट यहाँ पर कंपनी ने पेश करी है लास्ट क्वार्टर की, यानी कि Q2 की, अभी 6 अक्टूबर 2020 को, जिसकी वजह से आज ये बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली है इस स्टॉक में। अब इंपॉर्टेंट क्या है, देखिए यहाँ पर गिरावट तो होती रहती है, चलती रहती है मार्केट के अंदर, लेकिन क्या आने वाले टाइम में गिरावट जारी रहेगी या फिर स्टॉक यहाँ से रिकवर कर जाएगा, उन सारी चीजों के ऊपर यहाँ पर इस वीडियो में मैं डिस्कस करने जा रहा हूं। और देखिए, समझने की कोशिश करेंगे कि किस वजह से ये स्टॉक गिरा है और अब हम इसके अंदर क्या STRATEGY अपनाएं फर्दर ट्रेडिंग की या फिर इन्वेस्टिंग की। तो देखिए, सबसे पहले एक आर्टिकल के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूं कंपनी ने कहा क्या है। देखिए, इकोनॉमिक टाइम्स का ये आर्टिकल है, BAJAJ FINANCE drops 4% on concerns over Covid related provisions. देखिए, प्रोविजंस के चलते यहां पर इतनी बड़ी गिरावट आई है। तो प्रोविजंस क्या होते हैं ऑलरेडी मैं काफी ज्यादा डिटेल में डिस्कस कर चुका हूं, फिर भी आपको ब्रीफ में बता देता हूं। जब भी किसी बैंक को या फिर एनबीएफसी को देखिए नुकसान होने की आशंका दिखाई देती है, सिंपल शब्दों में बता रहा हूं आपको। देखिए, जो लोन उन्होंने दिया है उसके ऊपर ब्याज कमाती हैं बैंक्स भी और एनबीएफसी भी, लेकिन जब भी कोई ऐसी पैंडेमिक सिचुएशन आती है या जब भी कुछ लोग लोन रीपेमेंट नहीं करते हैं, यानी कि जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो एनपीए होने जा रहा होता है, ऐसा उनकी स्टडी में पाया जाता है, तो उसको कंपनसेट करने के लिए प्रोविजनिंग की जाती है, यानी कि उस लॉस को कंपनसेट करने के लिए प्रॉफिट में से कुछ पार्ट निकालकर और बुक्स के अंदर डाल दिया जाता है। तो अब जो वो प्रॉफिट के अंदर से देखिए पार्ट निकलता है प्रोविजनिंग के लिए, डेफिनेट सी बात है वो प्रॉफिट्स को कम कर देता है, जिसकी वजह से प्रॉफिटेबिलिटी कंपनी की घट जाती है और यहां पर उसी का एक नेगेटिव इंपैक्ट आता हुआ दिखाई दिया है BAJAJ FINANCE के आज स्टॉक प्राइस पर। Shares of Bajaj Finance dropped nearly 4% in Wednesday trade after the NBFC said it will continue to accelerate its provisioning for COVID-19 for the second quarter as well to further strengthen to further strengthen the balance sheet. तो यहां पर देखिए, ये साफ इन्होंने कहा है कि हम आगे के लिए क्वार्टर टू के लिए भी प्रोविजनिंग जारी रखेंगे क्योंकि हमें अपनी बैलेंस शीट को स्ट्रेंथन करना है। यानी कि इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि यहां पर कंपनी को ये लग रहा है कि इनके जो लोन बुक है, इनके जो लोन्स हैं वो अभी भी फर्दर एनपीए हो सकते हैं, जिसकी वजह से इनको प्रोविजनिंग करनी पड़ रही है। और ऑलरेडी इन्होंने बहुत बड़ी प्रोविजनिंग करी है अभी Q1 के अंदर, उससे पहले Q4 last year के अंदर जब हमारा लॉकडाउन शुरू हुआ था, उसके बावजूद भी फर्दर इनको लगातार 3 क्वार्टर में अब प्रोविजनिंग जारी रखनी पड़ेगी, जो अपने आप में एक बहुत नेगेटिव सेंटीमेंट लेके आया है मार्केट्स के अंदर। यानी कि देखिए सीधे सीधा सा बात है कि प्रॉफिट कंपनी को नहीं हो पाएगा, या फिर ये कहते हैं कि प्रॉफिट कंपनी का कम हो जाएगा आने वाले टाइम में। The companies had registered a three fold rise in provisions leading to a nearly 30% fall in profits before tax in June quarter. देखिए यहां पर ऑलरेडी तीन गुना प्रोविजंस बढ़ाई जा चुकी थी, जिसकी वजह से 30% का फॉल प्रॉफिट्स के अंदर देखा गया। यही सारी चीज मैंने अभी आपको बताई है कि देखिए जब जब प्रोविजनिंग बढ़ेगी तब तब कंपनी का प्रॉफिट घटेगा। तो जून क्वार्टर तक यहां पर 30% प्रोविजनिंग थी। It had made additional provisioning of rupees 1450 crore in Q1, taking the contingent credit loss provision due to Covid to rupees 2350 crore in the June quarter. देखिए कंटिंजेंट क्रेडिट लॉस की वजह से ऑलरेडी इन्होंने एक एडिशनल प्रोविजनिंग कर दी थी जो 1450 करोड़ की Q1 में ही, जो देखिए 2350 करोड़ का क्रेडिट लॉस है इनका Q1 के अंदर कोविड की वजह से। Following the development, the stock fell 3.5% to a hit low of 3350. Bajaj Finance saw tepid loan growth as the new loan books during the quarter halved to 36 lakhs from 65 lakh a year ago. देखिए बिल्कुल आधी हो चुकी है इनकी लोन बुक, 65 लाख थी एक साल पहले और अब 36 लाख ही यहां पर इन्होंने दर्ज करी है। The NBFC said its consolidated deposit book rose by 22.5% to 21,600 crore as of uh, September 30. Customer franchisee as on September 30 stood at 4.41 crore compared with 3.87 crore a year ago. Deposits बढ़े हैं, देखिए कस्टमर फ्रेंचाइजी में यहां पर इंक्रीमेंट हुआ है पिछले साल की तुलना में अगर कंपैरिजन किया जाए तो। Deposit book stood at approximately 21,600, जैसे इन्होंने अभी पहले भी कहा, as on September 30th, compared with 17,633 crore a year ago. पिछले एक साल पहले 17,633 करोड़ ही यहां पर डिपॉजिट बुक थी। और कंपनी का जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है यानी कि एयूएम है वो भी इस क्वार्टर में राइज हुआ है, 1,37,300 करोड़ रुपए हो गया है, जो पिछले क्वार्टर में यानी कि पिछले साल 1,35,533 करोड़ रुपए था। तो देखिए यहां पर एयूएम तो इंक्रीज हुई है, लेकिन पुराना जो लोन दे रखा है वहां प्रॉब्लम आ रही है, वो लोन वापस आने में दिक्कत यहां पर कंपनी को फेस करनी पड़ रही है। The company continues to remain well capitalised with capital adequacy ratio CRAR of approximately 26.5% while maintaining the highest ever liquidity buffer. ये इंपॉर्टेंट है देखिए समझना, कंपनी के पास में जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो है वो बहुत शानदार है, 26% से ज्यादा का कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो दिखा रहा है, यानी कि कंपनी को बाहर से इन्वेस्टर्स को लेके आने की कोई जरूरत नहीं है। और जो ऑपरेशंस हैं कंपनी के, जो लोन बुक इंक्रीज करनी है उसके लिए फर्दर अभी कंपनी के पास में वेल यहां पर मेंटेन्ड बफर है लिक्विडिटी का, ये कंपनी का कहना है। Consolidated liquidity surplus stood at approximately rupees 22,300 crore as of 30th September 2020 and the liquidity position remains very strong. तो 22,300 करोड़ का यहां पर approximately consolidated liquidity surplus company के पास पड़ा हुआ है। तो लिक्विडिटी पोजीशन जो है यहां पर कंपनी का कहना है कि काफी ज्यादा स्ट्रांग नजर आ रही है। तो ये सारा स्टेटस देखिए है जो इन्होंने बताया है 6 अक्टूबर 2020 को, जिसकी वजह से आज यहां पर डिप आता हुआ दिखाई दिया है। आज देखिए 3333 का लास्ट ट्रेडिंग प्राइस, लगभग 4% से ज्यादा की गिरावट एंड क्लोजिंग इसने दी है यहां पर 3331 रुपए के ऊपर। यहां आप देखिए 4923 रुपए का 52 वीक हाई 20 फरवरी 2020 का है, सत्रह सौ तिरासी रुपए का 52 वीक लो है जो 27 मई 2020 को इसने लगाया था। एंड डिलीवरी वाइज पोजीशन देखेंगे 65 लाख से ज्यादा शेयरों के अंदर देखिए क्वांटिटी ट्रेड हुई है, 11 लाख से ज्यादा शेयरों के अंदर, ऑलमोस्ट 12 लाख शेयरों के अंदर यहां पर डिलीवरी उठाई गई है। अप्रोक्सीमेटली 18% यहां पर दिखाई दे रही है percentage of delivery to quantity traded. ये है देखिए इसका आज एनएसई डेटा। अब यहां पर आपको देखिए चार्ट्स के ऊपर लेके आता हूं, ये है इंट्राडे चार्ट्स इसके। और यहां अगर आप देखें तो पिछले कुछ दिनों से ये स्टॉक अपने लोअर लेवल से काफी अच्छी इसने रिकवरी दिखाई थी। ऑल्टरनेट डेज पे ये basically bullish candle and bearish candle का फॉर्मेशन करते करते इस लेवल पर पहुंचा था कल के ट्रेडिंग सेशन में, यानी कि चौंतीस सौ पिछहत्तर रुपए के आसपास। लेकिन देखिए इस रिपोर्ट ने जो कंपनी ने पेश करी है, इस रिपोर्ट की वजह से आज यहां पर गैप डाउन ओपनिंग हुई है और गैप डाउन ओपनिंग भी सस्टेन नहीं हो पाई। उसके बाद फर्दर गिरावट आती रही, क्लोजिंग होते होते तीन हजार, अ, तीन सौ इकतीस के लेवल इसने हासिल करे हैं, लेकिन इसके अंदर जो गिरावट आई है वो आज और भी नीचे थी, बत्तीस सौ अस्सी रुपए के लेवल तक इसने आज गिरावट दिखाई है। तो ये अभी इसका देखिए इंट्राडे चार्ट्स यहां पर शो हो रहा है। अभी अगर आप देखें इसका मई का लो तो ये था देखिए यहां पर सत्रह सौ रुपए के आसपास, वहां से बहुत ही अच्छी इसने रिकवरी दिखाई थी और लोगों को ये लग रहा था कि शायद ये कंपनी बहुत जल्दी रिकवरी मोड पर आ जाएगी। लेकिन देखिए सारे पैरामीटर्स को आप थोड़ा सा इग्नोर कर सकते हैं, इग्नोर नहीं कहूंगा तो ये कह सकते हैं कि हाँ ये एक्सपेक्टेशन लगा सकते हैं कि अगर कोई पैरामीटर इस कंपनी का कमजोर है तो वो बढ़ जाएगा। लेकिन प्रोविजनिंग एक ऐसा पैरामीटर है जिसको कंपनी ने कहा है कि वो एक्सेलरेट करेंगी प्रोविजनिंग को आने वाले Q2 के क्वार्टर के अंदर जो रिजल्ट्स आएंगे उसके अंदर भी। फर्दर देखिए मैं आपको यहां पर दिखाना चाहूंगा कंपनी के वीकली चार्ट्स। वीकली चार्ट्स के ऊपर आपको थोड़ा सा अंदाजा अच्छा मिलता हुआ नजर आएगा कि आने वाले टाइम में आपको किस तरीके से इसके अंदर पोजीशंस बनाए रखनी चाहिए। तो देखिए यहां पर ये सारे मार्क्स मैं पहले एक बार हटा देता हूं। अब आप ये देखिए इसकी आरएसआई पोजीशंस यहां पर वीकली चार्ट्स के ऊपर दिखा रहा हूं। देखिए वीकली चार्ट्स का मतलब क्लियर है यहां पर कि एक कैंडल एक वीक को रिप्रेजेंट कर रही है। पहले हम लोग इंट्राडे चार्ट्स पर थे, अब हम लोग वीकली चार्ट्स पर आ गए हैं। और आरएसआई ने देखिए यहां पर जो पोजीशन बनाई है 51 पॉइंट्स के ऊपर बना रखी है और इसकी डायरेक्शन देखिए मैटर करती है बेसिकली, और कन्वर्जेंस एंड डाइवर्जेंस अगर आप समझते हो तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट फंडामेंटल होता है आरएसआई को समझने के लिए। हाल फिलहाल अभी मैं बताऊं 52 पॉइंट्स के ऊपर यहां पर आपको फ्लोट होता हुआ नजर आएगा, लेकिन इमीडिएट नीचे का इसने रुख कर लिया है, यानी कि मोमेंटम को यहां से बिल्कुल लूज होते हुए आप दे सकते हैं इस स्टॉक प्राइस के ऊपर। यहां से और फर्दर गिरावट आने के चांसेस अभी नजर आ रहे हैं BAJAJ FINANCE में। उसके बाद अगर आप देखें एमएसीडी को, तो एमएसीडी ने भी देखे जो यहां पर एक बुलिश क्रॉसओवर को कंटिन्यू कर रखा था, अब यहां पर ये देखिए क्रॉसओवर अभी हुआ नहीं है कंप्लीट, लेकिन ये क्रॉसओवर जो डायरेक्शन दे रहा है वो यही दे रहा है कि एमएसीडी लाइन नीचे आ रही है सिग्नल लाइन के, जो कि एक बियरिश सिग्नल होता है। तो एमएसीडी पर एंड आरएसआई पर और इसके प्राइस एक्शन पर अगर हम देखें तो यहां पर तीनों ही जगह हमें एक गिरावट के संकेत मिलते हुए नजर आ रहे हैं। अब आप देखिए ये सोचेंगे कि फर्दर ये कहां तक गिर सकता है, तो मैं आपको बता देता हूं, देखिए Q2 के रिजल्ट्स अगर खराब आते हैं तो इसके अंदर देखिए वापस से नीचे के लेवल्स आपको देखने को मिल सकते हैं, लेकिन हाल फिलहाल मुझे ऐसा लगता है ये गिरावट जारी रहेगी और ये अपने इसी सेशन के दौरान अभी दो हफ्ते के जो लो थे इसके इकतीस सौ चवालीस रुपए के आसपास, यानी कि साढ़े इकतीस सौ रुपए तक के लेवल्स इसके अंदर आपको आते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो देखिए वो लोग जो इन लेवल्स के ऊपर आगे की तरफ बाय पोजीशंस की डायरेक्शन देख रहे थे उनके लिए सीधी सीधी राय है, बिल्कुल इसके अंदर कोई निवेश अभी ना करें, फर्दर गिरावट आ सकती है। और जो लोगों ने पोजीशंस ऑलरेडी बना रखी है हायर लेवल्स के ऊपर, अगर उनकी क्वांटिटी ज्यादा है तो वो बिल्कुल होल्ड करके चलें, अगर क्वांटिटी कम है तो बिल्कुल यहां से एग्जिट ले लें। फिलहाल के लिए ये स्टॉक अभी और नीचे तक आ सकता है। तो ये बिल्कुल आपकी STRATEGY होनी चाहिए long term and short term के लिए। देखिए कंपनी में कोई प्रॉब्लम नहीं है और फ्यूचरिस्टिक वे में अगर देखेंगे तो कंपनी बहुत अच्छी राइज करके दिखाएगी आने वाले टाइम में, लेकिन अभी आपको Q2 तक के रिजल्ट्स का इंतजार इसके अंदर करना पड़ेगा, क्योंकि देखिए यहां पर ऐसी प्रेडिक्शन आप कर सकते हैं कि Q2 के रिजल्ट्स इनके थोड़े से हल्के रहने वाले हैं। तो तब तक के लिए आपको इंतजार करना होगा और उसके बाद ही रिव्यू करके इस स्टॉक के अंदर वापस से हमको STRATEGY डिफाइन कर पाएंगे आगे अपमूव के लिए। तो ये वीडियो था देखिए BAJAJ FINANCE के ऊपर, जहां पर आज काफी भारी गिरावट देखने को मिली है। इतने बड़े टिकट साइज के स्टॉक में साढ़े चार परसेंट की गिरावट के आसपास हमें यहां पर देखने को मिली है। तो इस वीडियो के अंदर देखिए इन्फॉर्मेशन को आप कैसे देखते हैं प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक और शेयर भी जरूर करें। मैं मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में नए स्टॉक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thank you, जय हिंद।